Doctor S.K. Jamgade के द्वारा सर स्टार्टिंग में ही थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे कुछ कुछ बातें ऐसे बोले जा रही थी, जिससे मुझे थोड़ा गलत इंटेंशन की महसूस होने लग गया था। तो मजाक अच्छा नहीं लगता आपको, आप मेरे पिता समान हैं उम्र में, है ना, आप मेरे से काफ़ी बड़े हैं सर, इस तरीके का हंसी मजाक अच्छा नहीं लगता करके। सर धीरे धीरे कुछ कुछ बातें मुझे ऐसे लगने लग गई कि मजाक थोड़ा हद से ज़्यादा बढ़ रहा है। तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी क्या, तुम्हें तो मैं अपना पर्सनल PA बनाना चाहता हूँ, पर्सनल असिस्टेंट बनाना चाहता हूँ, है ना, तुम मेरे साथ ही रहना। तो मैंने बोला था सर ये क्या तरीका है बात करने का, आप मेरे पर्सनल मैटर कैसे पूछ सकते हो। लेकिन वो बातों से मुझे परेशान करने लग गए कि अरे ऐसा बनोगी क्या, वैसा बनोगी।
सेक्सुअल हरासमेंट और ईव टीजिंग के मामलों में अगर भारत में आप आंकड़ों पर जाएंगे तो हर राज्य में, हर ज़िले में और हर जगह पे आपको कुछ ना कुछ बातें या चर्चा परिचर्चा या इस तरह की जो आंकड़े हैं वो आपको मिलते रहते हैं। हिंदुस्तान में लगातार ये मामले रेस कर रहे हैं और मैं ऐसे ही मामले को लेकर आया हूँ जहाँ एक महिला है जो महिला Clerk है और वो एक Doctor के मानसिक प्रताड़ना और उनके द्वारा जो एक बोलना चाहिए शारीरिक प्रताड़ना के तौर पे उनको मतलब बहुत ज़्यादा प्रताड़ित हो चुकी हैं और उसके बाद में उन्होंने स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते हुए उस Doctor पे कार्रवाई करने की मांग की है। मेरे साथ में महिला मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि उनकी जो पूरी बातें हैं उन्हीं से जानते हैं। मैम बताएंगे कि आप कहाँ पदस्थ हैं और क्या होता था आपके साथ?
जी सर, मैं durg जिले के कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी हेल्थ डिपार्टमेंट में सहायक ग्रेड 3 के पद पर पदस्थ हूँ। जी Doctor S.K. Jamgade के द्वारा सर स्टार्टिंग में ही थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे कुछ कुछ बातें ऐसे बोले जा रही थी, जिससे मुझे थोड़ा गलत इंटेंशन की महसूस होने लग गया था। उसके बाद
ये SK Jamgade जिनका नाम बता रहे हैं वो Doctor साहब हैं वहाँ पर?
जी सर, वहाँ Doctor सर हैं, वो नोडल हैं स्थापना के और बहुत सारे ऐसे प्रोग्रामर ऑफिसर हैं वो, मतलब उनको बहुत सारी चार्ज दिया गया है। नर्सिंग होम एक्ट और जैसे कि अपना स्थापना सेक्शन का नोडल बनाया गया था और मैं सर स्थापना सेक्शन का ही प्रभार देख रही थी, नर्सिंग शाखा का पूरा प्रभार मुझे दिया गया था सर। जी
क्या होता था आपके साथ?
सर स्टार्टिंग में वो मुझे ऐसी मस्ती मज़े करते थे कि अरे आ गई हो, अरे ऐसा वैसा, मतलब अरे तुमको देखने से अच्छा लगता है, खूबसूरत हो, ऐसा हो वैसा हो। तो मैंने उनको बोला था सर कि सर ऐसे मजाक अच्छा नहीं लगता आपको, आप मेरे पिता समान हैं उम्र में, है ना, आप मेरे से काफ़ी बड़े हैं सर, इस तरीके का हंसी मजाक अच्छा नहीं लगता करके। लेकिन वो बाद में ऐसा बोल देते कि अरे तुमको वो ऐसी बोल के हम लोग मजाक कर देते हैं ऐसे करके। फिर धीरे धीरे वो मजाक सर धीरे धीरे कुछ कुछ बातें मुझे ऐसे लगने लग गई कि मजाक थोड़ा हद से ज़्यादा बढ़ रहा है। कभी कभी ऐसा होता था कि मेरे बाजू पे जो चेयर रहता था वहाँ आके बैठते थे और मैं उनको बोलती थी सर हटिए ना यहाँ से, तो बोलते थे अरे मैं बैठता हूँ तुम्हारे बाजू में तो तुमको बुरा लगता है, है ना, और 10 लोग आके बैठेंगे तो तुमको बुरा नहीं लगता। सर मैं वहाँ काम करती हूँ और मुझे मेल फीमेल सबके साथ काम करना ही पड़ेगा सर। अगर मेरे से कोई मिलने आ रहा है जैसे डिपार्टमेंटल, तो वो तो बैठ के अपनी समस्याओं को बताएगा सर। मैं तो सरकारी काम इसीलिए कर रही हूँ ना कि सबकी समस्याओं को हल करने के लिए हम बैठे हैं शासन का, है ना। और फिर वो सब बातें होने लग गई सर। उसके बाद जब कुछ कुछ बातें ऐसे ना लग गई कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी क्या, तुम्हें तो मैं अपना पर्सनल पीए बनाना चाहता हूँ, पर्सनल असिस्टेंट बनाना चाहता हूँ, है ना, तुम मेरे साथ ही रहना, ऐसा वैसा, और तुम बहुत ज़्यादा सुंदर हो, तुमको देख के मुझे अच्छा लगता है, मुझे कुछ कुछ लगता है बोले। फिर मैं बोली कि सर इस टाइप का बात मत किया करो। इवन उन्होंने मुझे ये भी पूछा था सर कि तुम्हारे हस्बैंड के साथ तुम्हारा कैसा रिलेशन है, तो मैं उनको उस चीज़ पे मैंने बोला था सर ये क्या तरीका है बात करने का, आप मेरे पर्सनल मैटर कैसे पूछ सकते हो। तो उसके बाद उन्होंने बोला था कि नहीं मुझे तो तुम बहुत अच्छी लगती हो, मुझे तुमको देख के कुछ कुछ होता है ऐसा करके। तो मैं इस चीज़ के लिए उनको वार्निंग दी थी सर कि आप मेरे से इस तरीके से बात मत कीजिए करके। तो उस चीज़ों को लेकर ना सर वो मुझे फिर ना प्रोफेशनली मतलब जो हमारा वर्क है।
ये जैसे आप durg CMO office में हैं, ये आप ये बताइएगा कितने साल से आप वहाँ पदस्थ हैं और ये जब घटना की शुरुआत हुई उस वक्त को कितना दिन हो गया और क्या पहली बार कब ये सब चीज़ें शुरू कैसे हुई थी?
जी। जी। जी जी सर, मैं सीएमओ ऑफिस में 6 साल से पदस्थ हूँ, है ना, और मैं शुरू से ही स्थापना का काम देखी हूँ सर। इस डे 1 से मुझे स्थापना का काम दिया गया था और स्थापना में ही थी सर। मेरे को कभी कोई अलग कक्ष में या कहीं कहीं भेजा नहीं गया था आज तक का। मतलब 6 साल से मैं वहीं थी, डे 1 से थी, जिस दिन मैंने कदम रखा था वहीं से थी। और मैं नर्सिंग शाखा ही शुरू से, मतलब एक मैम थी सर, पहले उनके साथ देखती थी, बाद में मुझे इंडिविजुअल दिया गया वो सेक्शन, और मैं बहुत अच्छे से काम करती थी। इवन मैं संडे सैटरडे को भी पूरा अपना काम कंप्लीट करती।
इन घटनाओं की शुरुआत कैसे हुई थी, कब, कितना दिन पहले हुआ था, क्या हुआ था?
इन घटनाओं की शुरुआत सर आज से 4-5 महीने हुई, जब धीरे-धीरे वो मजाक के तौर पर कुछ-कुछ बोलना शुरू किया। तो मुझे भी ऐसा लगा कि चलो ठीक है, मजाक कर रहे होंगे, अपने से बड़े हैं, थोड़ा बहुत कुछ बोल देते हैं करके। लेकिन जब वो चीज़ें बाद में गलत लगने लगी मुझे सर, तो मैंने उस चीज़ का विरोध किया। जी।
विरोध का कैसे है, विरोध का जो स्वरूप था वो क्या था, कैसे करते थे विरोध, उनके सामने रिएक्ट किया उस या फिर आला अफसरों को उनके अवगत कराया या फिर जानकारियाँ दी, क्या किया आपने?
नहीं सर, पहले तो मैं ऐसा सोची कि मैं अपने स्तर से उसको ठीक कर लूँ, है ना, क्योंकि सर मैं कोई अबला नारी हूँ नहीं, मैं खुद आज की भारत की नारी हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि जब तक मैं ना चाहूँ तब तक तो वो कुछ कर नहीं सकते, है ना। तो सर मेरे को अगर हाथ लगाने की कोशिश करती तो मैं तो हाथ तोड़ देती, इतना दम रखती हूँ मैं। तो फिर लेकिन वो बातों से मुझे परेशान करने लगे कि अरे ऐसा बनोगी क्या, वैसा बनोगी। तो मैंने विरोध ये किया कि मैंने वार्निंग दी कि सर आप इस टाइप से मुझसे बात मत किया करेंगे, मुझे अच्छा नहीं लगता, नहीं तो फिर मैं आपके लिए कुछ बड़ा एक्शन ले दूँगी।
जब आप ऑफिस में रिएक्ट करते थे इन सब विषयों पे तो सार्वजनिक स्थल पे रिएक्ट करते थे तो बाकी लोग भी देखते होंगे इस चीज़ को कि आपने रिएक्ट किया उस दिन या फिर आपने विरोध करके उनको बताया कि ये लास्ट वार्निंग है, इसके आगे आप ऐसा नहीं करिए ना वरना मैं पुलिस का सहारा लूँगी, तो बाकी लोग भी आप लोगों के इस घटनाक्रम को देखे होंगे?
जी। जी जी। सर मेरे कमरे में वैसे ज़्यादा लोग तो नहीं थे, एक मतलब हमारे हेड क्लर्क हैं मानकर सर और दूसरे सिंह सर, तो 2 ही लोग थे सर और एक मैं थी। और मेरा जो सेक्शन था ना बहुत कोने में था सर, मतलब मैं दिखती भी नहीं थी, तो वहाँ आके वो धीरे धीरे बात करते थे तो उनको सुनने में नहीं आता था। लेकिन कभी कभी वो जो मस्ती करते थे ना।
नहीं, जब आप वायलेंट हो जाती थी, जब आपको गुस्सा आता था तो उस वक्त आप जब रिएक्ट अपना करती थी तो उनको जब वार्निंग देते थे तो उसको उस घटनाक्रम को देखते होंगे वो लोग महसूस कर, या आपने अपने जो साथ काम करने वाले जो लोग हैं उनसे आप चर्चा करती होंगी कि ये इस तरह से व्यवहार हो रहा है मेरे साथ।
हाँ जी जी। जी जी जी। हाँ हाँ। सर मैंने चर्चा बहुत लोगों से किया था, है ना, मैंने अपने हेड क्लर्क को भी कई बार बताया था, तो उनको ऐसा लगता था कि मजाक कर रहे हैं, और 2-3 बार वो बोले भी थे कि लड़की के साथ ऐसा ऐसा बात करते हैं, लेकिन अच्छा खैर बुरा तो लगता है, बोले इस टाइप का बात करते हैं, लेकिन हम लोग को लग रहा था कि मजाक कर रहे हैं करके, तो हम लोग भी उतना वो नहीं करते थे ऐसे करके। लेकिन मैं ये घटना ना कई बार बहुत लोगों को मतलब बताई हूँ।
अच्छा, जब बाउंड्रीज पार कहाँ पर हुई, उसके बाद आपको जैसे आपने बताया था चर्चा से पहले कि बाउंड्रीज पार होने पे आपने डिपार्टमेंटल जो हायर अथॉरिटीज़ है उनको वर्बली बताया था कि मेरे साथ ये घटनाएं हो रही हैं। बाउंड्री कहाँ पर, सीमा कहाँ लांघी गई थी, उसके बाद आपने कहाँ कहाँ इन विषयों को रखा था वर्बली?
सर वर्बली ऐसा था कि जैसे कि अब चीज़ें जब तक पर्सनल थी सर तब तक मैंने टैकल करने की कोशिश की, लेकिन मेन मुद्दा यहाँ पे हुआ कि वो स्थापना के नोडल थे और मैं स्थापना का ही मतलब कर्मचारी, मैं उनका काम करती थी। तो जैसे कोई भी नोट शीट लेके मैं जाती थी सर, तो उस चीज़ को लेके ना मुझे बोलते थे कि क्या बोलते हैं, इसके बदले तुम क्या दोगी? तो मैं बोली सर पार्टी ले लीजिए, नहीं इसके बदले मुझे पार्टी चाहिए। तो मैं बोली अच्छा, मैं बोली किस टाइप का पार्टी चाहिए सर, आप समोसे बड़े खा लीजिएगा, और क्या पार्टी होती है? तो बोले नहीं मेरे को ऐसा पार्टी नहीं चाहिए, तुमसे कुछ अलग पार्टी चाहिए मुझे, है ना, क्या दोगी इसके बदले? इस टाइप का मतलब मुझे बोलते थे कि मुझे डबल मीनिंग का एहसास होता था जी। उसके बाद सर जब ऐसी बातें हुई और उसके बाद जब मैं कोई भी आदेश लेके जाती थी साइन कराना, तो भी यही बोलते थे कि तुम तो बस साइन करा लेती हो, कुछ देती नहीं हो। तो कुछ देने का क्या मतलब है सर, मैं सरकारी काम में क्या दूंगी बताओ आप, है ना। उसके बाद फिर बोलते थे, मैं बोली क्या चाहिए सर आपको? नहीं तो मुझे तो तुमसे कुछ और चाहिए, ऐसे करके। तो ये सब बातें बोलते थे।
क्या कभी टच वगैरह करने की या हाथ पकड़ने की या इस तरह से कोई आपको टच करने की कोशिश किया?
नहीं नहीं सर, टच करने की कोशिश तो नहीं की है, बस बातों से ही मुझे मतलब गलत व्यवहार करते थे मेरे साथ, है ना, कि ये चाहिए वो चाहिए ऐसा वैसा करके। फिर जब वो ऑफिसली मैटर पे आने लगा सर, तो मैंने उनको बोला कि नहीं सर आप ऐसा मत किया करो, मेरे को ये सब पसंद नहीं है। तो वो चीज़ों को फिर वो दुश्मनी लेके सर मेरे को वार्निंग दिए थे कि तुमको तो मैं ऊपर बैठती हूँ सर 7 नंबर में, वो नीचे कक्ष में बैठते हैं 4 नंबर में। तो मेरे को वार्निंग दिए थे कि तुमको तो मैं 4 नंबर कमरे में ला के ही रहूँगा और यहीं पर तुम बैठोगी और तुम्हारा स्थापना सेक्शन से भी तुमको हटाऊँगा करके। मैक्सिमम 10 डेज बाद सीएमओ सर के द्वारा ये आदेश जारी हो गया सर, जो उनने कहा था सेम टू सेम वही चीज़ें हुई सर। 4 नंबर कमरे पे मेरा ट्रांसफ़र हुआ और उन्हीं के बाजू पे हुआ, और क्या बोलते हैं उस सेक्शन से भी मुझे हटाया गया सर। तो मेरे में क्या मतलब ऐसी कमी थी सर, मैं तो अपना काम अच्छे से करती थी, कहीं की शिकायत नहीं थी मेरी। मैं संडे सैटरडे भी आया तो मेरे को उस सेक्शन से क्यों हटा गया? क्या जामगड़े सर के बोलने से हटाया गया सीएमओ सर ने, है ना? फिर उस जी
अच्छा, सीएमओ के पास जब आपने बात रखी अपनी और अपनी पीड़ा बताई, इस तरह से घटनाएं मेरे साथ हो रही हैं, तो क्या रवैया था?
जी हाँ, पहले तो सर ऑर्डर लेके मैं सीएमओ सर के पास पहले ही गई और मैंने उनको बोला कि सर मुझे कमरे नंबर 4 पे आप मत बैठाइए, यहाँ मैं नहीं बैठूंगी। तो उनका ये कहना था कि अगर तुम नहीं बैठोगी तो तुम पे एक्शन लिया जाएगा। तो सर मेरी मर्जी के खिलाफ आप मुझे ज़बरदस्ती बैठा के मुझ पे एक्शन लेने का मुझे डरा रहे हो, तो सर ये क्या तरीका है? सीएमओ सर वो हमारे कार्यालय प्रमुख है सर, अगर मैं उनसे किसी चीज़ की शिकायत कर रही हूँ तो उनको उससे एक्शन लेना चाहिए था, है ना, कुछ तो जाँच बैठाना था, कुछ तो कुछ करना था, उनने कोई एक्शन नहीं लिया सर। मेरा तो मेन मुद्दा यही था कि जामगड़े सर तो हैं ही, पर
क्या उल्टे ऐसा समझाइश भी मिलती थी कि आप इस मामले को आगे ना बढ़ाइए, दबा के रखिए?
जी सर, जी सर, मैं उस आदेश को लेके फिर अपने DHO sir के पास गई। DHO sir को बोली कि सर आज मैं अपना कार्यभार ग्रहण नहीं करूँगी, मैं कल करूँगी करके। तो उस बात पे जामगड़े सर बोले नहीं आज ही तुमको करना पड़ेगा और तुमको आज ही ज्वाइन करना पड़ेगा, आज ही यहीं बैठना पड़ेगा, है ना, और तुमको चपरासी से भी सीखना पड़ेगा काम। मेरे को इस तरीके से सर बहुत गंदा व्यवहार किया गया मेरे साथ। तो ये घटना मैं तुरंत ही सीमोचो सर को दूरभाष के दौरान बताई कि सर मेरे साथ जामगड़े सर ऐसा ऐसा करते हैं और आपने वही किया जो उनने चैलेंज किया था कमरे नंबर 4 में, और आपको मैं बोलने भी आई थी सुबह कि मुझे मत बैठाइए, लेकिन आप बोले कि आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा अगर नहीं बैठोगे तो। तो सीमोचो सर के द्वारा ये बोला गया कि आप ये सब बातें किसी को नहीं बताएंगे, है ना, कहीं नहीं करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे और इस बातों को ख़त्म करो यहीं पे, है ना, आप ये सब ख़त्म करिए, आपको ठीक है मैं देखता हूँ आने के बाद कार्यालय में, लेकिन आप ये बात किसी को नहीं कहेंगे, और सेटलमेंट करके मेरे को चुप रहने की बात कही गई।
मैम आपसे कि ये जो घटना है आपने उसकी शिकायत की है, शिकायत करने के बाद में आपको क्या कोई थ्रेट आ रहा है, क्या कोई ऐसा बात आ रही है कि आपको कहीं ना कहीं आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े या फिर आपको सेटल करने के लिए कुछ दबाव या किन के द्वारा किया जा रहा है, ये पूरी बात बताएंगे।
सर मुझे ऐसा सुनने में आया है कि सीमोचो सर कहीं कहीं बोल रहे थे कि क्या बोलते हैं वो उनको लड़की को लेके आओ, उसको समझाएंगे, उसको मतलब आगे बढ़ने के लिए मत कहो ऐसे करके, और मतलब उनके घर जाओ, उनसे बात करो, अगर कोई मांग है, कोई सेटलमेंट करना चाहती है तो करो करके। तो सर मैं तो सीधे सीधे वार्निंग दे दी हूँ कि मेरे घर के पास कोई आसपास नहीं भटकना चाहिए। और सर ये चीज़ मैं पैसों के लिए नहीं कर रही हूँ, है ना, मेरे स्वाभिमान, मेरे आत्मसम्मान के लिए कर रही हूँ मैं। सर मेरे आत्मसम्मान पर जो चोट पहुँची उसके लिए कर रही हूँ। अगर मेरे घर के आस पास भी कोई आया है ना, तो मैं FIR दर्ज करूंगी सर उसके नाम से कि आके मुझे अननेसेसरी मुझ पर दबाव बना जाए।
क्या फ़ोन कॉल्स वगैरह में भी कुछ बातें हो रही हैं, आपको कहीं कहीं से फ़ोन कॉल आ रहे हैं?
हाँ सर, 1-2 फ़ोन कॉल्स मुझे आए थे अननोन नंबर से, मुझे नहीं पता है ना। अब उनको ये बोला गया था कि आप मतलब सेटलमेंट कर लीजिए, सीएमओ साहब से मिल लीजिए, वो आपसे कुछ बात करना चाहते हैं, ऐसा करके कार्यालय की बदनामी हो रही है, इस तरीके से बातें मुझे सुनाई पड़ रही थी सर। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी सर, मेरी फैमिली थोड़ी सी डिस्टर्ब है अभी मानसिक रूप से, तो मेरे साथ अगर कोई भी घटना होती है, इनकेस अगर कुछ भी होता है, तो पूरी जिम्मेदारी doctor JP Meshram, CMHO sir और Doctor SK Jamde के पूरे उनके ऊपर कार्रवाई आप जरूर करिए सर। अगर मेरे साथ कुछ भी होता है तो उसकी संपूर्ण जिम्मेदारी वही दोनों लोग होंगे सर। तो मेरी फैमिली अभी थोड़ी सी मतलब डिस्टर्ब चल रही है कि मेरे साथ कोई दुर्घटना ना हो, क्योंकि मैंने बहुत बड़ा कदम उठाया सर इन लोगों के लिए, तो वो थोड़े से अभी परेशान हैं जी। तो मैं पुलिस विभाग से यही अपील करना चाहूँगी कि अगर ऐसा कुछ होगा मेरे साथ तो उनकी संपूर्ण जिम्मेदारी वो दोनों की ही होगी सर जी।
फाइनली आपने कब सोचा कि अब इन मसलों से अब बात नहीं बन पाएगी तो अब लिखित शिकायत की जाए, उसमें या तो फिर पुलिस से मदद ली जाए या फिर डिपार्टमेंटल इंक्वायरी के लिए लिखित आवेदन पर, अब ये अब तक की बातें तो वर्बली हुई थी, लिखित में आपने कब दिया है, किन्हें किन्हें दिया है और क्या डिमांड रखी है?
सर मैं जब सीमोचो, मैंने सोचा सर सीमोचो सर से कुछ उम्मीद किया जाए, लेकिन जब सीमोचो सर के से मेरे को कोई रिप्लाई नहीं मिला, जबकि मुझे और बात को दबाने की मेरे ऊपर दबाव डाला गया कि इस बात को ख़त्म कर देते हैं करके। और सर ये सब बातें दूरभाष पे हुई है, ठीक है, चाहे तो साइबर कैफ़े से इसका पूरा वो निकाला जा सकता है। हमारी आधे घंटे की कन्वर्सेशन है मेरे और सीमोचा सर की, उसमें पूरा यही बोला गया है कि तुम ये बात कहीं नहीं बोलोगी, दबा दोगी, सब करोगी। तो मुझे दबाने के लिए प्रेशर डाला गया सर, इवन ना कि उस पर एक्शन नहीं लिया गया, बल्कि उसको दबाने के लिए मुझ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला गया। उसके बाद
अभी जैसे कि जो डिपार्टमेंट के ज़रिए जो कार्रवाई बता रहे हैं, तो उसमें जो एक कमेटी बनी थी, कमेटी के ज़रिए ये जानकारी हमें है कि उस कमेटी ने ये वो किया है, मतलब उनको अपनी अनुशंसा दी है कि इसके व्यक्ति के ऊपर कार्रवाई की जाए। अब कार्रवाई ये होती है कि उसकी जो मूल पदस्थापना है वहाँ पर उन्हें स्विच किया गया है। क्या आपको लगता है कि ये डिपार्टमेंटल जो हो रहा है वो सही है, उतना जायज़ है?
नहीं सर, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। मेरा मुद्दा तो ये नहीं था कि उनको उनको कार्यस्थल पे, सर आज वो आज यहाँ थे, यहाँ वो हरकत किए, कल वहाँ जाएंगे, वहाँ वो हरकत करेंगे, वहाँ की महिलाएं असुरक्षित फील करेगी, वो वहीं फिर वैसी हरकत करेंगे सर।
क्या ऐसे कुछ रिकॉर्ड्स हैं या आपकी जानकारी कहती है कि उनका जो व्यवहार है महिला जो कर्मी है उनके साथ में पूर्व में भी और किसी पूर्व महिला अधिकारी या कर्मचारी के साथ में भी ऐसा ही रहा है?
सर मुझे आए हुए 6 साल है, तो उनके बारे में मैं उतना तो नहीं जानती, पर मुझे जब ये सब घटनाएं हुई हैं तो कहीं-कहीं से मुझे बातें सुनने में मिली है कि वो कहीं-कहीं ये सब हरकतें किए हैं। जैसे पहले धमधा में थे, वहाँ भी उनकी यही शिकायत थी। अब उनके पुराने कुछ रिकॉर्ड्स अगर खोला जाएगा तो पता चलेगा। फिर कहीं-कहीं और भी महिलाओं के साथ उनने ऐसा किया है, क्योंकि मुझे बहुत महिलाओं का कॉल आया है कि हम स्टैंड नहीं ले पाए, लेकिन आपने किया है, वो वैसी हैं, वैसा करते हैं, ऐसा करके ये चीज़ें।
आपने पुलिस डिपार्टमेंट से भी मदद मांगी है, एसपी को भी आपने आवेदन किया है, तो आप क्या चाहती हैं, क्या उनके ऊपर एफआईआर होना चाहिए?
जी सर देखिए, मैं तो बस यही चाहती थी कि उनको मूल पदस्थापना पे जो किया गया है वो कोई मेरा मतलब मेरे लिए कोई अन्याय नहीं है सर, है ना।
न्याय नहीं है।
मैं तो ये चाहती थी या तो उनको सस्पेंड किया जाए, या तो फिर महिला chhattisgarh शासन के आधार जो एक्ट वो किया गया है कि महिलाओं को अगर आप टॉर्चर करते हैं तो सीधा बर्खास्त किया जाना चाहिए। तो सर मेरा तो यही कहना है कि उनको तो सीधा बर्खास्त कर देना चाहिए। आज मैं असुरक्षित फील कर रही हूँ सर, ठीक है मैंने एक्शन ले लिया, लेकिन कई ऐसे होंगे जो एक्शन नहीं ले पाएंगे और उनके साथ कोई बड़ी दुर्घटना हो गई तो इस चीज़ का तो मैं बिल्कुल भी विरोध करती हूँ सर। ये जो हुआ है वो सही नहीं है, उनको निलंबित करना चाहिए था, है ना, या फिर सीमोचा सर को कोई हाई लेवल पे एक्शन लेना चाहिए था कि इनको निलंबन किया जाए करके। तो ये तो मेरा न्याय नहीं था सर। अगर मुझे सही न्याय नहीं मिलेगा तो बिल्कुल मैं FIR दर्ज करूँगी, है ना, और सिमोचा सर के ऊपर भी कंप्लेन करूँगी कि उनने भी मतलब कार्यालय की बात को दबाने की बात कही गई है उनके द्वारा और कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। तो मैं ये सारे कंप्लेन तो मैं करूँगी सर। अब लड़ाई शुरू की हूँ तो मैं अंत तक तो करूँगी ही। जी।
हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया। ये आपने सुना कि एक महिला Clerk है और किस तरह से वो एक कार्यस्थली पे काम करने की जगह पे किस तरह से मेंटली प्रताड़ित होती है, और एक Doctor है जो लगातार उन्हें प्रताड़ित करता रहता है।
इस तरह के मामले आप देश के अन्य राज्यों में, हिस्सों में, ज़िलों में आप देख सुन पाते होंगे, लेकिन यहाँ जो इन्होंने एक डेयर दिखाया है, एक अपनी शक्ति को प्रदर्शित किया है, वो सामने आए हैं और सामने आके अपनी बातें रख रही हैं। साफ तौर पर इन्होंने जब अपनी तरह से पूरा प्रयास कर लिया कि कैसे ना कैसे वो व्यक्ति को सद्बुद्धि आ जाए और वो अपने जो कर्म कर रहा है उसे कम से कम वो ना करे, लेकिन इसमें यह होता है कि जो डिपार्टमेंट के आला अफसर हैं उन्हें भी ये अवगत कराती हैं, लेकिन वहाँ से भी इन्हें कोई मदद नहीं मिलती है। फाइनली इन्होंने एक डिसीजन लिया है कि अब डिपार्टमेंटली इसके ऊपर जो कार्रवाई है उसको स्ट्रॉन्ग एक्शन की मांग हो रही, FIR की मांग भी ये कर रही है कि पुलिस डिपार्टमेंट इस व्यक्ति के ऊपर, इस Doctor के ऊपर ठोस कार्रवाई करे। तो इस तरह के मामले सुनने में ये जो बातें हैं हमें तो सुनने में थोड़ी कर्कश लग रही थी। अब आप लोगों को ये जानकारी होगी कोई अगर कोई महिला इस तरह से सराउंडिंग हो जाए, इस तरह के जो चक्रव्यूह है, चक्रव्यूह के सराउंडिंग अगर घिर जाए, और ये तो बहादुर हैं, सामने आकर अपनी बात रख दी है। कई महिलाओं के साथ ऐसा भी होता होगा कि जो इन चीज़ों को सहती होंगी और उसके बाद वो कुछ बोल नहीं पाती होंगी, क्योंकि उनको डिपार्टमेंट में नौकरी करना है और जो अफसर उन्हें प्रताड़ित कर रहे हैं उन्हीं के अंडर कमांड काम करना है। तो आगे इस विषय में ये चाह रही हैं कि FIR हो, आगे इस विषय में ये चाह रही हैं कि उनकी नौकरी बर्खास्त की जाए। अब आगे क्या कार्रवाई प्रशासन करता है, आगे पुलिस डिपार्टमेंट कैसा एक्शन लेता है, और इनका जो डिपार्टमेंट है, इनके जो विभागीय जो बोलना चाहिए इनके Doctor का संघ है, वो इनको कैसे, जो स्वास्थ्य कर्मचारी संघ है वो इनको कैसे मदद करता है, इस विषय में जो भी बातें आएंगी आप तक पहुंचाएंगे। ये बातें आपको जाहिर सी बात है बहुत बुरी लग रही होंगी सुनने में, और इस तरह के मामले अगर आपके आसपास घट रहे हैं उन बातों को हमारा कमेंट बॉक्स है उसमें ज़रूर रखिएगा। और इस वीडियो में इनके न्याय के लिए क्या आस हो सकती है, क्या ये कर सकती हैं, आपकी जो जानकारी होगी ज़रूर उन बातों को लिखिएगा।
न्यू वीडियोस के अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें KPnews को और बेल आइकन को दबाएं।